सिवान जिले के जीबी नगर थाना क्षेत्र के पिपरा गाँव से एक बड़ी खबर सामने उभर कर आ रही है, जहाँ चंवर में एक नौजवान व्यक्ति का शव मिला है। वहीं शव मिलने से इलाके में पूरी तरह से सनसनी फैली हुई है। आपको बता दें कि मृतक के परिजनों ने बताया कि स्थानीय उखई पंचायत के नवनिर्वाचित मुखिया जानकी देवी के पुत्र चेतन कुमार के द्वारा सोची समझी साजिश के तहत शातिर अपराधियों से मिलकर उसकी निर्मम तरीके से हत्या कर उसके शव को साक्ष्य मिटाने के उद्देश्य से दूसरे थाना क्षेत्र के चंवर में फेंक डाला गया है। उधर युवक का शव बरामद होने की सूचना पर इलाके में सनसनी फैल गई है तथा स्थानीय सराय ओपी पुलिस के प्रति लोगों में बड़े पैमाने पर आक्रोश भी देखा जा रहा है। बता दें कि मृतक की पहचान सराय ओपी थाने के बिंदुसार बुजुर्ग निवासी मोहम्मद सलीम अंसारी का नौजवान बेटा सद्दाम हुसैन के रूप में की गई है। उधर नौजवान बेटे की लाश बरामदगी की सूचना पर परिजनों में कोहराम मचा हुआ है। परिजनों की चीख पुकार से गाँव के चारों तरफ मातमी सन्नाटा पसर गया है। परिजनों के द्वारा हृदय विदारक चित्कार से उपस्थित लोग भी अपनी अपनी आंसुओं को नहीं रोक पा रहे थे। वहीं घटना के संबंध में प्राप्त जानकारी के मुताबिक सराय ओपी थाना क्षेत्र के बिंदुसार बुजुर्ग निवासी मोहम्मद सलीम अंसारी का पुत्र सद्दाम अंसारी बीते 21 जनवरी 2021 को पंचायत के प्रीतम कुमार उर्फ गुड्डू सिंह के यहाँ आयोजित एक तिलक समारोह में आमंत्रण कर धोखे से बुलाया गया था, लेकिन तिलक समारोह में सद्दाम हुसैन शरीक होने के बावजूद भी अपने घर वापस नहीं लौटा। परिजनों ने उसकी काफी तलाश की, परंतु उसका कहीं सुराग नहीं लगा। वहीं इस घटना को लेकर सराय ओपी थाने में लापता सद्दाम हुसैन के पिता मोहम्मद सलीम अंसारी ने एक लिखित आवेदन देकर अपने लापता पुत्र की बरामदगी की गुहार लगाई थी, लेकिन सराय ओपी थाना पुलिस द्वारा आवेदन प्राप्ति के बावजूद भी इस मामले को ठंडे बस्ते में डाल दिया गया। मैं आपको बता दूं कि सोमवार को लापता सद्दाम हुसैन का शव जीबी नगर थाना क्षेत्र के पिपरा गांव के चंवर से ग्रामीणों की सूचना पर जीबी नगर थाने में पदस्थापित दरोगा श्री मनोरंजन कुमार तथा सराय ओपी प्रभारी श्री तनवीर आलम के द्वारा संयुक्त रूप से घटना स्थल पर पहुंचकर पंचनामा के आधार पर शव बरामद की गई। वहीं शव बरामदगी के बाद दोनों थाना की पुलिस ने मृतक के शव को पोस्टमार्टम के लिए सिवान सदर अस्पताल भेज दिया। स्थानीय लोगों ने बताया कि शव को देखने से ऐसा प्रतीत हो रहा था कि अपराधियों ने किसी दूसरे जगह उसकी हत्या कर फिर उसकी लाश को उक्त स्थान पर ठिकाना लगाया गया है, ताकि पुलिस की अनुसंधान को गुमराह किया जा सके। उधर स्थानीय पुलिस पर ग्रामीणों का आरोप है कि सराय ओपी थाना प्रभारी श्री तनवीर आलम को लिखित आवेदन देने के बावजूद भी प्राथमिकी दर्ज कर सिर्फ खाना पूर्ति करते हुए सिर्फ टाल मटोल की गई है।
तथा इस मामले को उन, उन्होंने काफ़ी गंभीरता से नहीं लिया, जिसका नतीजा यह निकला कि अपराधियों ने सद्दाम हुसैन की निर्मम तरीके से हत्या कर उसकी लाश को चौर में फेंक दिया। ग्रामीणों का आरोप है कि पुलिस इस मामले को गंभीरता से लेती तो शायद सद्दाम हुसैन की जान बच सकती थी। वहीं आपको हम बता दें कि मृतक सद्दाम हुसैन के पिता मोहम्मद सलीम अंसारी ने इस मामले में प्रमोद कुमार, प्रीतम कुमार उर्फ़ गुड्डू सिंह, स्थानीय मुखिया चेतन कुमार को नामजद किया है।